हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज हम Resonance की बात करने वाले हैं। Resonance बेटा आपका ना organic chemistry का फाउंडेशन बनाता है। organic chemistry आपकी इतनी आगे बढ़ी है ना, तो वो इसी टॉपिक की वजह से है। और Resonance क्या करता है ना, अगर आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा हो तो ये स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। तो कैसे स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है स्ट्रक्चर्स को, क्या चीज़ होती है और क्या क्या पॉइंट है इसके बारे में हम सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं। तो पहली बात बेटा, अगर Resonance की बात की जाए ना, तो Resonance ऑब्जर्व किस में होता है, तो जनरली आपने Resonance का नाम सुना होगा, ऑब्जर्व जहाँ पे स्टार्ट हुआ होगा, ये स्टार्ट होगा बेंजीन में। ये किस में स्टार्ट हुआ होगा बेटा, बेंजीन में। क्लास इलेवेंथ के अंदर आपने ये चीज़ पढ़ी होगी कि बेंजीन के अंदर सर ऐसे तीन बॉन्ड होते हैं अपने, ठीक है। ये आपका जैसे मान लीजिए मैंने कहा वन टू और थ्री ऐसे कह दिया, तो सर ये बेंजीन अपने ने बनाई अपने, हम इसको बेंजीन को एक इस तरीके से बना सकते हैं, या फिर सर हम बेंजीन को एक ऐसे भी बना सकते हैं। कैसे? अब जैसे आपका वन और टू के बीच में था ना, अब इस बार बॉन्ड कहाँ आ गया आपका, टू और थ्री के बीच में आ गया ऐसे। तो ये दोनों ही क्या कहलाती हैं आपकी, बेंजीन कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं बेटा, ये दोनों आपकी बेंजीन कहलाती हैं। अब इसके अंदर भी देखें तो आपका क्या है, सी सिक्स एच सिक्स, और इधर भी देखें तो सी सिक्स एच सिक्स है आपका, ठीक है। ये दोनों आपकी बेंजीन कहलाती है। अगर मैं पूछूं यहाँ पे कार्बन वन, ये वाला वन और टू, अगर मैं इनकी बॉन्ड लेंथ की बात करूँ ना सी वन सी टू की, तो यहाँ पे जो बॉन्ड लेंथ आती है इनकी, वो आती है आपकी one point three four angstrom के आसपास। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ किसकी, इस वाले बॉन्ड की, एक फर्स्ट वाला कार्बन और ये सेकंड वाला, तो ये सी वन सी टू की अगर मैं बॉन्ड लेंथ की बात करूँ तो यहाँ पे आती है आपकी one point five four angstrom के आसपास। ये दोनों आपस में है क्या? और सर आपने ये दोनों बेंजीन का आपने बोला कि ये दोनों बराबर हैं, बेसिकली ये दोनों आपस में क्या कहलाते हैं, ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं ये आपके, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कहलाते हैं। समझ में आ गई पहली बात, क्लियर यहाँ तक? ठीक है जी। अब इनके दो तीन नाम और होते हैं, वो आपके कोर्स में नहीं है, कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर वो सब नहीं है, बस आप ये याद रखना इन दोनों को क्या कहते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कहते हैं। अब सर ये दोनों तो इनकी बॉन्ड लेंथ तो आपकी अलग अलग आ रही है, इनकी बॉन्ड लेंथ तो अलग अलग आ रही है, तो यहाँ पे बेटा एक हाइब्रिड भी बनता है। क्या होता है, जैसे जैसे आपका यहाँ मैंने बेंजीन बनाया वापस, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है ना बेटा, देखो जैसे आपका यहाँ पे अगर आप बात करें, ये वाला बॉन्ड पहले अभी यहाँ आ रहा है, फिर ये वाला बॉन्ड यहाँ आ रहा है, तो ये एक्चुअल में ये बॉन्ड्स ना आपकी पूरी रिंग के अंदर घूमते रहते हैं। तो कई बार आपने बेंजीन को ऐसे भी बनाते हुए देखा होगा काफ़ी लोगों को ऐसे बीच में। तो इसका मतलब क्या है कि बेंजीन के अंदर सारे बॉन्ड्स आपके रोटेट हो रहे हैं यहाँ पे ना। और हाइब्रिड का मतलब क्या होता है कि यही आपके रिप्रेजेंट करता है कि सारे बॉन्ड आपके यहाँ पर रोटेट हो रहे हैं। तो बीच में ऐसे सर्कल से आप उन जब लोग बना देते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, हाइब्रिड बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको, हाइब्रिड बोलते हैं। अगर इसकी मैं बात करूँ, इसका नाम क्या होगा, Resonance हाइब्रिड बोलते हैं। क्लियर ये वाली बात पक्का? ठीक। अच्छा, यहाँ पे अगर मैं बॉन्ड लेंथ की बात करूँ, कार्बन वन और कार्बन टू के बीच में कितनी बॉन्ड लेंथ आती है, इनके बीच में जो बॉन्ड लेंथ होती है कितनी होती है, ये सभी के अंदर आपकी one point three nine angstrom होती है। ये बात बस बेसिक है जो आपको मैं बातें बता रहा हूँ ना, जो आपको याद रखनी है, ठीक है। अच्छा, एक बात और आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि जो आप ये हाइब्रिड बनाते हैं, इस हाइब्रिड के बारे में चलो मैं अलग से ये बातें लिखवा देता हूँ, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट बना लेना ये, ठीक है। चलो, अगर जैसे मैंने आपके सामने यहाँ पे ये हाइब्रिड बनाया, सर आपने यहाँ पे हाइब्रिड बनाया, ठीक है, तो ये हाइब्रिड क्या आता है कि हाइब्रिड का मतलब कि सर यहाँ पे आपके electron बीच में रोटेट हो रहे थे। तो इसकी कुछ बातें हैं जो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, क्या कि सर यहाँ पे कार्बन वन और कार्बन टू के बीच में जो बॉन्ड लेंथ आती है वो कितनी आती है आपकी one point three nine angstrom के आसपास आती है। पहली बात आपको ये पता होनी चाहिए। दूसरी बात कि जो आपका ये हाइब्रिड बना है ना, इसकी एनर्जी क्या होती है, सबसे कम होती है, यानी इसकी मिनिमम एनर्जी होती है। मिनिमम एनर्जी मतलब कि मतलब ये आपका बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। ये क्या होता है, मोस्ट स्टेबल होता है। ज़्यादा स्टेबल होने की वजह से ही आपका इसकी एनर्जी क्या रहती है, कम एनर्जी रहती है। क्लियर है वाली बात, ठीक। और बेटा ये क्या करता है ना आपका, ये मैंने आपको बता दिया कि मोस्ट स्टेबल फॉर्म में होता है क्योंकि हाइब्रिड है। इसको हम क्या बोलते हैं, इसका नाम भी आप याद रख लेंगे, इसका नाम भी मैं लिख देता हूँ, Resonance हाइब्रिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम, Resonance हाइब्रिड बोलते हैं। क्लियर। और फिफ्थ बात, अगर मैं आपको यहाँ पे एक और पॉइंट बोलूँ कि ये आपका हाइब्रिड होता है ना, ये आपका हाइब्रिड होता है। हाइब्रिड हमारा क्या एक्सप्लेन कर देता है, it explain it explain क्या एक्सप्लेन करता है, सारी फिजिकल प्रॉपर्टीज और आपकी केमिकल प्रॉपर्टीज। तो बस आपको Resonance के बारे में ये आपको याद रखना है कि भैया Resonance अपना स्टार्ट कहाँ से हुआ था, बेंजीन के पास में हमने फर्स्टली ऑब्जर्व किया था। बेंजीन को हम एक ऐसे बना सकते हैं, ठीक, ऐसे बना सकते हैं, या फिर थोड़ा सा बॉन्ड को चेंज करके ये आपके ऐसे बना सकते हैं। ये दोनों इंटरचेंजेबल होता है। कैसे इंटरचेंज करते हैं वो मैं आपको बेंजीन के अभी जब रूल्स कराऊंगा तो आपको बता दूंगा। और इनके बाद आपका यहाँ पे क्या बनता है, एक Resonance हाइब्रिड भी बनता है, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स आपके सारे घूमते रहते हैं। और इस हाइब्रिड की मिनिमम एनर्जी होती है, मोस्ट स्टेबल होता है, ठीक है। और इसी के बेसिस पे हम सारी आपकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन कर सकते हैं। बताओ, ये सारे पॉइंट I hope आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। कोई डाउट इसमें किसी को नहीं? पक्का? चलो एक सेकेंड, एक सेकेंड, हम्म चलो वो बस एक बार चेक करना होता है बेटा ना, रिकॉर्डिंग हो ऑन हो रही है कि नहीं हो रही, क्योंकि पिछली बार वो दिक्कत हुई थी, दो घंटे की वीडियो बन गई थी और फिर हो नहीं पाया। चलो आगे चलते हैं। इसके बाद अब मैं आपको ना Resonance के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूँ, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्या है आपके सामने कि resonance is hypothetical phenomena. Actual में आपको Resonance होता नहीं है, ये हम मान के चलते हैं कि कहाँ पे Resonance हो रहा होगा, इसका कोई प्रूफ नहीं है Resonance का कि भैया Resonance आपका ऐसा होता हुआ आपको दिखाई दे। मतलब जैसे आपने ये Resonance आज तक पढ़े होंगे, जैसे अगर आपका फिनॉल लगा है तो ये इलेक्ट्रॉन्स आपके जाते हैं ना ऐसे, आपको पता हो ये इलेक्ट्रॉन्स ऐसे जाते हैं, ऐसे मूव करता है, तो इसका कोई प्रूफ नहीं है कि ये चीज़ हो रही है। It is all up based on hypothetical phenomena. समझ में आ गया कि ये कैसा है आपका हाइपोथेटिकल है, इसका कोई भी प्रूफ अभी तक नहीं है। Second point, it is an intermolecular phenomena. Intermolecular phenomena मतलब ये मॉलिक्यूल के अंदर ही होता है। जैसे अभी आपने ये मॉलिक्यूल बनाया मेरे सामने है ना, फिनॉल का बनाया, ठीक है, मान लीजिए आपने ये बनाया, यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऐसा कर लेते हैं, ये लीजिए आपने ये बनाया और यहाँ पे आपने ऊपर O H लगा दिया, ये फिनॉल बन गया, आप लोगों को पता हो जिनको ना। तो यहाँ पे आपके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स आपके यहाँ जाते हैं और ये आपका इधर आता है। तो ये आपके क्या बाहर से किसी किसी के बंदे के आने के बाद ये स्टार्ट हुआ नहीं, ये सर ये अपने मॉलिक्यूल में ही स्टार्ट हो रहा है। तो कोई भी चीज़ अपने मॉलिक्यूल के अंदर ही स्टार्ट होती है, इसको हम बोलते हैं इंट्रामोलिकुलर। तो यानी it is a intramolecular phenomena. दो पॉइंट क्लियर हो गए यहाँ पे, ठीक। थर्ड पॉइंट पे चलते हैं, it is a stabilizing phenomena. ये आप अगर कहीं पर भी आपकी ये बात ध्यान रखना, अगर कहीं पर भी आपको Resonance होता हुआ पता लग जाए कि सर यहाँ पर Resonance अपना हो रहा है, तो अल्टीमेटली वो कंपाउंड या वो मॉलिक्यूल आपका क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। Resonance आने से Resonance आने से मॉलिक्यूल क्या हो जाता है आपका, स्टेबल हो जाता है। ये बात ध्यान रखना कि जहां पर भी Resonance आया इसका मतलब वो क्या हो गया आपका, स्टेबल हो गया। क्लियर ये वाला पॉइंट पक्का? चलो आगे चलते हैं। It is a permanent effect. जैसे मैंने आपको इंडक्टिव इफेक्ट की बात की थी, वो क्या था, टेम्पररी इफेक्ट था। बट अगर Resonance एक बार कहीं आ गया ना तो वो Resonance हमेशा रहता है। Resonance कैसा है आपका, एक परमानेंट इफेक्ट, एक परमानेंट इफेक्ट आपका Resonance कंसिडर किया जाता है, ठीक है। चलो आगे एक और पॉइंट पढ़ते हैं। इसके बाद क्या है कि Resonance होता कब है। अभी आप इस चीज़ को मैं आगे आपको सिखाऊंगा भी, अभी बस कि अभी एज ऑफ now के लिए आप ये बात सिर्फ यहाँ पे ध्यान रख लेना कि सर Resonance होने का कारण क्या है कि आपके पी पाई electron मतलब पाई इलेक्ट्रॉन्स, पाई इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट, या तो आपके पॉजिटिव चार्ज की मूवमेंट, या तो आपके नेगेटिव चार्ज की मूवमेंट, या फिर जो आपने फ्री रेडिकल पढ़ा था एक electron, Carbon के ऊपर एक electron होता है, इसकी मूवमेंट। अगर इन चारों में से अगर इन चारों में से किसी की भी आपकी मौजूदगी हुई और ये लोकेशन आपके बदलते हैं, कैसे बदलते हैं, जैसे आपने खुद देखा, ये आपने फिनॉल बनाया था, ऊपर आपके ऐसे था फिनॉल का, ठीक। तो ऊपर क्या थे आपके इलेक्ट्रॉन्स थे, तो ये इलेक्ट्रॉन्स पाई इलेक्ट्रॉन्स, जिनको ये कौन से थे आपके पाई इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं या फिर लोन पेयर बोलते हैं आप इनको ना। तो इन लोन पेयर की मूवमेंट हुई, आपका ये यहाँ पे आया, ठीक है, और मान लीजिए इसका स्टेबलाइजेशन है, यहाँ पे आ गए इलेक्ट्रॉन्स। तो ऐसे इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट जहाँ पे होती है उनको बोला जाता है Resonance. तो जहाँ जहाँ पर बस आप याद रखना कि जहाँ पर भैया पाई electron की मूवमेंट हो रही हो या फिर लोन पेयर की मूवमेंट हो रही हो, या तो पॉजिटिव चार्ज हो या नेगेटिव चार्ज हो या फिर फ्री रेडिकल हो, इन पांचों में से आपकी कहीं पर भी कोई भी डीलोकलाइजेशन, मतलब ये कहीं पर भी मूव कर रहे हो, अगर ये कहीं पर भी मूव कर रहे हो, डीलोकलाइज हो रहे हो, तो वहाँ पे आपका क्या आ जाएगा बेटा, वहाँ पे आपका Resonance होगा। समझ में आ गई ये सारी बात, ठीक। बस अभी के लिए एक पॉइंट ये याद रख लो ना, अभी आपको Resonance के बारे में सारी चीज़ें पढ़ानी है, बट अभी आपको बेसिक मैं बता रहा हूँ, तो बेसिक आप चीज़ें याद रखो। क्या क्या कि हाइपोथेटिकल फिनोमिना है जी, अपने मॉलिक्यूल के अंदर ही होता है, और एक स्टेबलाइजिंग फिनोमिना है, और it is a permanent effect, ठीक है, परमानेंट इफेक्ट शो करता है। और यहाँ पे किस किस की वजह से Resonance आता है कि अगर आपकी डीलोकलाइजेशन इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट हो रही हो, किसकी, पाई इलेक्ट्रॉन्स की, लोन पेयर की, पॉजिटिव चार्ज की, नेगेटिव चार्ज की, या फिर फ्री रेडिकल की, अगर इनमें से इनसे किसी की भी मूवमेंट हो रही हो तो वहां पे क्या होगा आपका, जरूर Resonance होगा। क्लियर ये पांचों पॉइंट बताओ, पक्का? चलो आगे चलते हैं। अगला पॉइंट, Resonance होने के लिए, क्योंकि आपको मैं कंडीशन बता रहा हूँ, Resonance होने के लिए आपका मॉलिक्यूल क्या होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए। सर प्लेनर का मतलब क्या है? प्लेनर का मतलब कि बेटा वहां पर आपकी जो हाइब्रिडाइजेशन हो ना, वहां पे आपकी एस पी टू होनी चाहिए। कैसे सर? ये देखिए यहाँ पे आपने आपने बनाया ना, मैंने आपको बेंजीन का एग्जांपल कराया, ठीक है। यहाँ पे आप हाइड्रोजन लगा लीजिए, हर जगह हाइड्रोजन लगा लीजिए, लीजिए यही होता है आपका बेंजीन। और इसके बीच में यहाँ पे क्या होगा, मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। यहाँ पे कार्बन होगा, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन और ये कार्बन, और इनके बीच में क्या होगा, कहीं ना कहीं आपके डबल बॉन्ड होंगे। मान लीजिए ऑल्टरनेट पे, एक इधर डबल बॉन्ड मान लिया, एक इधर मान लिया और एक इधर मान लिया। क्लियर? अब मैं अगर आपकी यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे जो भी कार्बन मौजूद है, प्लेनर का मतलब क्या होता है कि वहाँ पर आपकी हाइब्रिडाइजेशन कितनी होनी चाहिए, एस पी टू होनी चाहिए। तो यहाँ पे जितना भी कार्बन आपका मौजूद है उसके यहाँ हर कहीं केस के अंदर हाइब्रिडाइजेशन कितनी है आपकी, एस पी टू है। कितनी है बेटा आपकी hybridisation, S P two hybridisation है। समझ में आ गया? यहाँ पे हर केस केस के अंदर आपकी हाइब्रिडाइजेशन कितनी हुई बेटा आपकी, एस पी टू हुई। तो Resonance होने के लिए आपका मॉलिक्यूल प्लेनर होना चाहिए, इसका मतलब कि वहां पर आपकी हाइब्रिडाइजेशन कितनी होनी चाहिए, एस पी टू होनी चाहिए।
क्लियर ये वाली बात? ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अगला point, lone pair participating in resonance are not considered in hybridization. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बच्चे इस पॉइंट को गलती कर देते हैं और काफ़ी जगह आपको एक चीज़ गलत सुनने को मिल जाएगी कि जो भी लोन पेयर आपका Resonance में पार्टिसिपेट कर रहा हो आप उसको हाइब्रिडाइजेशन में कंसिडर नहीं करेंगे। सर एग्जाम्पल लेके समझा दीजिए। लो जो एग्जाम्पल लेके समझो, एग्जाम्पल से बहुत अच्छे से क्लियर होगा। जैसे मान लो आपके सामने एक मैंने ये मॉलिक्यूल लिख लिया, ठीक, ये लिख लिया, और यहाँ पे इसके लोन पेयर है। तो यहाँ पे ये लोन पेयर अगर आपको पता है कि यहाँ पे ये लोन पेयर क्या होगा ना, ये लोन फिर बेटा आपका इधर की तरफ Resonance करेगा, यहाँ पे ये इधर डबल बॉन्ड बनाएगा और ये आपके इधर हो जाएगा। तो ये लोन पेयर आपका कहाँ हुआ है, Resonance में इंक्लूड हुआ। यहाँ पे जो आपका लोन पेयर है, यहाँ पे जो आपका लोन पेयर है वो किस में आया आपका, सर Resonance में आया। तो अगर जब मैं हाइब्रिडाइजेशन निकालूंगा किसकी, अगर मैं मान लो कि यहाँ पे इस ऑक्सीजन है, इस ऑक्सीजन की अगर मैं हाइब्रिडाइजेशन निकालना चाहूँ तो इस ऑक्सीजन की हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकालते हैं, यहाँ पे कितने बॉन्ड आ रहे हैं, एक ये रहा, एक ये रहा, यानी टू बॉन्ड पेयर। और लोन पेयर पर दो थे, पर इसके अंदर से ये वाला जो ऊपर वाला है ये आपका किस में यूज हो गया, Resonance में यूज हो गया। तो बचा कौन सा, सिर्फ नीचे वाला बचा। तो कितने लोन पेयर है, एक लोन पेयर। तो यहाँ पे आपके कितने आ गए, ये तीन आ गया, तीन मतलब एस पी टू। तो बस आपका कहने का मतलब ये था कि जो भी आपका लोन पेयर आपके Resonance में इंक्लूड हो जाए उसको हम आपके हाइब्रिडेशन में कंसिडर नहीं करते। क्लियर है वाली बात? चलो आगे चलते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूं यहाँ पे कंडीशन <clears throat> कि किस किस केस केस के अंदर आपका Resonance पॉसिबल है। मैंने आपको बताया था अभी कौन कौन से केस के अंदर कि सर जहां पर आपका पाई electron शिफ्ट हो रहा हो, या तो पॉजिटिव हो, या तो नेगेटिव हो, या तो आपका क्या हो, फ्री रेडिकल हो। इन पांचों में से या इन चारों में से आपके Resonance हर केस के अंदर पॉसिबल है। बताओ कोई डाउट इसमें किसी को? नहीं। तो यहाँ पे अगर मैं पूछूं कि यहाँ पे किस किस केस के अंदर पॉसिबल है, पॉइंट नंबर अगर मैं वन करूँ तो आप ऐसे बता सकते हो। सर लीजिए आपका ये डबल बॉन्ड और इसके साथ अगर पॉजिटिव चार्ज हो तो यहाँ पे Resonance पॉसिबल है। हाँ जी सर यहाँ पे पॉसिबल है। दूसरी चीज़ अगर मैं यहाँ पे पूछूं दूसरे में क्या कि सर डबल बॉन्ड के साथ आपके कॉन्जुगेशन में क्या हो, नेगेटिव चार्ज हो, तब भी पॉसिबल है। ठीक, आगे अगर मैं और पूछूं आपसे थर्ड केस अगर आप यहाँ पे बताएं कि सर आपका इसके साथ लोन पेयर भी मौजूद हो, यहाँ लोन पेयर लिखना भूल गया मैं, पांच चीज़ें थी यहाँ पे सर आपका कॉन्जुगेशन में क्या हो, लोन पेयर भी मौजूद हो। ठीक, फोर्थ चीज़ और क्या बची है आपका बताओ, पॉजिटिव आ गया, नेगेटिव आ गया, आपका लोन पेयर आ गया, और क्या रह गया आपका यहाँ पे डबल बॉन्ड भी आ जाता है ना, डबल बॉन्ड जैसे ऐसे, ठीक, ऐसे डबल बॉन्ड आपका आ गया।
इसका मतलब यहाँ पे कैसे मूवमेंट होगी, यहाँ पे देखना आप Resonance की कि ये डबल बॉन्ड आपका यहाँ और ये वाला आपके इस वाले कार्बन के ऊपर आ जाएगा। तो डबल बॉन्ड आपका जहाँ पे मौजूद हो वहाँ पर भी आपकी मूवमेंट हो जाती है, Resonance पॉसिबल है। फिफ्थ केस की अगर मैं बात करूं आपसे फिफ्थ वाले की, तो यहाँ पे क्या हो कि जहाँ पे एक फिफ्थ वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी लोग मिस कर जाते हैं कि जहाँ पर आपका वेकेंट Resonance ऑर्बिटल हो, तो वेकेंट Resonance ऑर्बिटल वाला जो केस है ना, ये वाला केस आपका एक्सेप्शनल है, ये आपके बड़ी क्लासेस को पढ़ाया जाता है एम एस सी वालों को। आपके लिए बस इतना बहुत, यहीं तक बहुत है, आप यहीं तक जान के रखिएगा कि पॉजिटिव हो, नेगेटिव हो, लोन पेयर हो और आपका डबल बॉन्ड हो या फिर आपका फ्री रेडिकल हो, फ्री रेडिकल बना लो यहाँ पर सर आपका फ्री रेडिकल हो, एक electron वाला फ्री रेडिकल, इन पांचों केसेस में सर आपका Resonance पॉसिबल है। क्लियर हो गई बात ये, ठीक। बेसिक करा रहा हूँ आपको, धीरे धीरे समझते चलना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगली चीज, अच्छा अगर कई बार देखो एरो में, पता है कई बार एरो ना ऐसा सिंपल एरो यूज करूंगा कि जहां पे आपका एरो पूरा ट्रांसफर हो रहा होगा, जहां पे आगे मैं ऐसे बनाऊंगा, पूरा आगे ऐसे बनाऊंगा, तो पूरा बनाने का मतलब है कि वहां पर आपके कितने electron ट्रांसफर हो रहे हैं, दो electron ट्रांसफर हो रहे हैं। मतलब जैसे आपने यहाँ पे बनाया, ये आपने फिनॉल बनाया, ठीक, और यहाँ पे OH बना दिया, तो OH के ऊपर आपके यहाँ पे दो electron होते हैं, तो ये दो electron बेटा आपके नीचे आ गए। तो यहाँ पे आपने, मैंने देखो एरो कौन सा बनाया आपका, मैंने सर एरो ये वाला बनाया, पूरा एरो बनाया। तो जहाँ पर भी बेटा अगर मैं पूरा एरो ड्रॉ करूंगा तो पूरा एरो ड्रॉ करने का मतलब कि मैं क्या शो करना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर माइग्रेशन है, कितने, दो इलेक्ट्रॉन्स की माइग्रेशन है। और जहाँ पर अगर मैं ऐसा शो करूंगा जहाँ पर सिंगल सा ऐसा ऐसा एरो शो करूंगा, ऐसा एकदम सिंपल सा, तो इसका मतलब कि यहाँ पे एक electron की माइग्रेशन है। अब आप लोग समझ रहे होंगे कि ये एक electron की माइग्रेशन मैं किसके केस के लिए यूज़ करने वाला हूँ, ये वाला मैं फ्री रेडिकल के लिए यूज़ करने वाला हूँ, है ना। फ्री रेडिकल के केस में तो एक electron होते हैं, कार्बन के ऊपर एक electron होते हैं, तो कार्बन के अंदर एक electron ऐसे मैं दिखाऊंगा तो यहाँ पे मैं ऐसा सिंगल एरो दिखाऊंगा। ये एरो आपके काफ़ी जगह यूज़ होंगे। क्लियर हो गई वाली बात एरोज की, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे मैं आपको सिखा रहा हूँ कि यहाँ पे कहाँ कहाँ आपके Resonance हो सकते हैं। आपको कई बार IIT वगैरह में क्वेश्चन आ जाता है या फिर बेसिक भी आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे हमारे Resonance हो सकता है, कहाँ पर नहीं होता, ठीक है। तो चलिए इस बारे में हम सारी चीज़ें पढ़ते हैं। तो अगर मैं कॉन्जुगेशन की बात करूँ तो double bond conjugated with negative, एक सेकेंड मिनट रुकना। हम्म तो अगर मैं बात करूं double bond conjugated with negative charge, तो जहां पर भी बेटा डबल बॉन्ड आपका नेगेटिव चार्ज के साथ हो वहां पर Resonance होगी। अब सर कैसा मतलब है, जैसे मान लो ये आपका यहाँ पे आ गया डबल बॉन्ड और ये आ गया आपका नेगेटिव चार्ज, तो यहाँ पे कैसे सर हमारी Resonance पॉसिबल है, तो देखना ये नेगेटिव चार्ज आपका यहाँ पे अटैक करेगा और ये डबल बॉन्ड जो है वो आपका इधर आ जाएगा। तो यहाँ से एक बॉन्ड टूटा तो इसके ऊपर क्या आ जाएगा आपका नेगेटिव चार्ज, और इस नेगेटिव चार्ज की वजह से यहाँ पे क्या आ गया आपका एक डबल बॉन्ड आ गया। समझ में आई ये बात की आएगी नहीं आई बताओ?
आई कि नहीं आई? कि सर ये जो ऊपर नेगेटिव चार्ज था इसकी वजह से यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया और ये वाला बॉन्ड आपका ऊपर नेगेटिव आ गया। अब वापस दूसरे केस में क्या हो सकता है, दूसरे केस में क्या हो सकता है सर कि ये नेगेटिव वाला वापस इधर आ जाए और ये वाला इधर चीज चले जाए, मतलब सेम आपको ये मिल जाएगी। तो मतलब आपस में ये हो गया। तो यानी यहाँ पे हुआ क्या सर, यहाँ पर Resonance हुआ। तो double bond and negative charge जब भी आपके साथ में होंगे, कॉन्जुगेशन में होंगे, तो वहां पर आपको Resonance मिलेगा। क्लियर है वाली बात? ठीक। और यहाँ पे आपका क्या बनता है, एक हाइब्रिड भी बनता है। तो हाइब्रिड कैसे बन जाएगा आपका, ऐसा यहाँ पे ऐसे ऐसे डॉटेड से दिखा दो, ये आपका हाइब्रिड बन गया। इस वाले कार्बन के ऊपर भी आपका नेगेटिव चार्ज आया था तो इसलिए पार्शियल नेगेटिव, इसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज आया था तो that means partial negative. तो ये वाला क्या हो गया आपका Resonance हाइब्रिड, इसको आर एच लिख देते हैं। क्लियर है वाली बात? बताओ कोई डाउट किसमें किसी को नहीं? क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। कॉन्जुगेट, अब देखते हैं सेकंड केस। सेकंड केस मतलब double bond conjugated with positive charge. तो जहां पर डबल बॉन्ड पॉजिटिव चार्ज के साथ हो, यहां पर भी आपका क्या हो सकता है बेटा, Resonance हो सकता है। कैसे होगा सर? अब देखो सर ये पॉजिटिव चार्ज है, मतलब इसके पास पॉजिटिव है, इसको बॉन्ड चाहिए, तो यहां से क्या होगा, ये बॉन्ड आपका इधर ट्रांसफर हो गया। अगर ये बॉन्ड इधर ट्रांसफर हो गया तो इस कार्बन के पास, इस वाले कार्बन के पास आपके जो बॉन्ड था वो इधर चला गया, तो यानी इसके ऊपर क्या आ गया आपका, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, और ये वाला बॉन्ड कहाँ बन गया आपका, यहाँ बन गया। ठीक। उसके बाद क्या हो सकता है कि सर दोबारा ये वाला बॉन्ड इधर आ जाए और इसके ऊपर दोबारा पॉजिटिव चार्ज आ जाए, तो इनमें से कुछ भी आपका पॉसिबल है, दोनों केस आपके यहाँ पे पॉसिबल हो सकते हैं। क्लियर हो गई बात? तो ये दोनों क्या हो गए आपके, अगर मैं पूछूं ये दोनों आपके क्या हो गए, तो ये दोनों क्या है हमारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं। और अगर मुझे यहाँ पे हाइब्रिड बनाना हो तो यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, इधर electron और इन दोनों के बीच में आपका डबल बॉन्ड ट्रांसफर कर रहा है। इसके ऊपर कैसा आया इस बार चार्ज, डेल्टा पॉजिटिव, देखो पॉजिटिव चार्ज आया था ना इसके ऊपर आया, और इसके वाले पे कौन सा कार्बन पे था, पॉजिटिव, तो डेल्टा पॉजिटिव। तो ये क्या बना आपका Resonance हाइब्रिड। तो बस कंडीशन याद रखनी है अपने को कि डबल बॉन्ड के साथ नेगेटिव चार्ज कॉन्जुगेशन में हो तो Resonance हो सकता है, डबल बॉन्ड के साथ पॉजिटिव चार्ज Resonance में हो, कॉन्जुगेशन में हो तो Resonance हो सकता है। आगे चलें, double bond with lone pair. तो सर अगर लोन पेयर के साथ अगर डबल बॉन्ड हो तो भी आपका हो सकता है। कैसे, देखिए यहाँ पे आप कैसे देखेंगे लोन पेयर के साथ, यहाँ पे आपके लोन पेयर है, ये लोन पेयर आपका यहाँ पे बॉन्ड बनाया। अगर ये बॉन्ड बना तो कार्बन की वैलेंसीज यहाँ पे कितनी हो जाएंगी, एक तो ये रही, दो और चार, पाँच, पाँच तो हो नहीं सकती, तो पाँच ना होने का मतलब यहाँ पे बॉन्ड आपका ज़रूर जाएगा। तो ये डबल बॉन्ड आ गया और ये आपका इधर आ गया, तो ये बॉन्ड इधर टूटा तो इसके ऊपर क्या आ गया आपका, नेगेटिव चार्ज आ गया, और यहाँ पे आपका बीच में क्या आ गया, डबल बॉन्ड, और इसके ऊपर हल्का सा आपका क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि इसने लोन पेयर डोनेट करे। दूसरे केस में क्या होगा सर, दूसरे वाले में यही होगा, अगर आपको ये बनाना है, ये चीज़ वापस इधर आ गई और इस वाले के आपके electron लोन पेयर के इधर आ गए, तो वापस आपकी ये चीज़ बन जाएगी। तो ये दोनों क्या हैं आपके, ये दोनों हमारे क्या हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं।
और हाइब्रिड बनाना हो तो, तो सर बीच में ऐसे ऐसे डॉट बना दीजिए। इसके ऊपर क्या आया था आपके, इस कार्बन के ऊपर क्या आया था, इस कार्बन के ऊपर सर हमारा नेगेटिव आया था, और इसके ऊपर क्या आया था आपका, पॉजिटिव आया था। समझ में आ गई वाली बात, क्लियर? ठीक, कोई डाउट? चलो आगे चलते हैं। चलो इसके बाद अगला क्या आ गया, कॉन्जुगेटेड विद ऑड electron, जहाँ पे एक electron आपके करते हैं, तो जहाँ पर आपका डबल बॉन्ड आपके एक सिंगल electron के साथ भी हो तो वहाँ पर भी आपका क्या होता है बेटा, वहाँ पर भी सर हमारा Resonance हो सकता है। कैसे हो सकता है, देखो ये डबल बॉन्ड है तो एक electron इसके पास चला गया आपका, एक electron के लिए देखो मैंने कैसा रो बताया, और एक electron आपका यहाँ चला गया। समझ में आ गया। तो ये electron इस कार्बन के पास नहीं जाता एक्चुअल में, ये इस वाला electron जो है ना ये कार्बन के पास नहीं जाता है, बेसिकली इनके पास आ जाता है, यहाँ बीच में आ जाता है, ये वाला ऐसे बीच में आ जाता है, ये electron आपका ऐसे बीच में आ जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो एक electron ये रहा और एक electron यहाँ से आ गया, तो ये दोनों क्या बना लेते हैं, बॉन्ड बना लेते हैं। तो ये बॉन्ड की फॉर्मेशन यहाँ पे हो गई और ये electron आपका एक यहाँ पे आ गया, तो ये दोनों आपके क्या हो गए, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हो गए। और हाइब्रिड बनाना हो तो यहाँ डॉटेड, ये डॉटेड आ जाएगा, इधर भी आपका एक electron आया था और इधर भी electron आया था, तो दोनों जगह आपके electron आए थे। तो मतलब बेसिकली अगर electron यहाँ पे था तो यहाँ डेल्टा पॉजिटिव, डेल्टा पॉजिटिव, बस आपको इस, और ये क्या है आपका Resonance हाइब्रिड। तो बस आपको मैं यहाँ पे कंडीशन कर रहा हूँ, अगर आप ये कंडीशन याद रखेंगे किसके साथ क्या हो रहा है तो आपका तब भी क्वेश्चन सॉल्व होने लग जाएंगे। ठीक है, कि और डबल बॉन्ड के साथ ऑड electron है, डबल बॉन्ड के साथ पॉजिटिव चार्ज है, लोन पेयर है, नेगेटिव चार्ज है, तो इन सब केस के अंदर आपके Resonance हो सकते हैं। और मैंने यहाँ पे देखो तीन केस रखे हैं, अब ये बना नहीं रहा कि देखो डबल बॉन्ड के साथ अगर डबल बॉन्ड हो तो भी आपका Resonance पॉसिबल है, अगर पॉजिटिव चार्ज और लोन पेयर भी साथ में हो तो भी आपका Resonance पॉसिबल है। और अगला वाला केस वेकेंट ऑर्बिटल Resonance, कि अगर किसी के पास वेकेंट ऑर्बिटल है तो वहां पर भी Resonance पॉसिबल है। तो सात केस टोटल मैंने आपको बता दिए जहां जहां Resonance आपका पॉसिबल हो सकता है। इसके अलावा कोई भी ऐसा केस नहीं बचता कि जहां पर Resonance आपका पॉसिबल हो सकता है। I hope ये बात आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। ठीक है, अब बात करते हैं हम अपने रूल ऑफ Resonance की बात करते हैं। ठीक है, चलो अब रूल्स की बात करने वाले हैं Resonance की। तो Resonance में कौन कौन से रूल्स होते हैं वो हम देखते हैं। तो पहला रूल क्या है कि all atoms remain at their position, only delocalization of pi electron, lone pair, negative charge, positive charge और ऑड electron टेक प्लेस, मतलब फ्री रेडिकल, ऑड electron मतलब फ्री रेडिकल। तो ये बात तो अभी ट्रू है। अभी हमने देखा कि भैया जो आपके एटम्स थे वो तो आपके एक ही जगह मौजूद थे, जैसे ये सी एच टू था आपका, ये आपका सी एच था, ठीक, तो यहाँ पे मूव क्या कर रहा था सर, यहाँ पे आपका लोन पेयर मूव कर रहा था और आपका ये वाली चीज़ मूव करी थी। अगर यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज था कहीं तो सर पॉजिटिव चार्ज के अंदर भी आपका बॉन्ड मूव करे थे। तो यही कहना चाह रहा है कि भैया आपके किसी भी पोजीशन के ऊपर आपके एटम्स मूव नहीं करते, आपके एटम्स मूव नहीं करते, एटम्स मूव नहीं करते तो क्या मूव करते हैं सर, एटम्स मूव नहीं करते, हमारे आपके पाई electron हो गया, लोन पेयर हो गया, पॉजिटिव चार्ज हो गया, नेगेटिव चार्ज हो गया, ये सब आपके मूव करते हैं, और फ्री रेडिकल भी हो गया, ये सब आपके मूव करते हैं, बट आपके एटम्स मॉलिक्यूल वो मूव नहीं करते। क्लियर हो गया पहला रूल, ठीक। दूसरी चीज, आपके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के ऊपर नेट चार्ज सेम होता है। अब सर नेट चार्ज कैसे, जैसे अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे इस वाले लेफ्ट हैंड साइड पे नेट चार्ज कितना आ रहा था आपका, प्लस वन, और इधर राइट हैंड साइड पे जब इसने आपने इसका क्या बनाया, आपने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाया, तो ये डबल बॉन्ड इधर चला गया तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो यहाँ पे भी चार्ज कितना आ रहा है, प्लस वन। तो लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में आपका चार्ज बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो हमेशा लेफ्ट और राइट हैंड साइड में यानी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के अंदर आपके हमेशा सेम चार्ज होंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या था आपका, नो चार्ज था, यहाँ क्या था आपका, नो चार्ज था। अब ये electron यहाँ, अब ये आपका बॉन्ड आपका इधर गया तो इसके ऊपर क्या आ गया आपका, पॉजिटिव चार्ज आ गया, और ये वाला आपका electron इधर गया तो इस पर क्या आ गया आपका, नेगेटिव चार्ज आ गया। एक पॉजिटिव आ गया, एक नेगेटिव आ गया, दोनों कैंसिल आउट हो गए, तो नेट चार्ज क्या हो गया, नो चार्ज। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में आपके हमेशा चार्ज क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। पीछे भी जाके देख लो, पीछे भी आपको मैंने यही चीज़ कराई है। देखो इसमें देखोगे यहाँ पे क्या था आपका, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या था, नो चार्ज, कोई चार्ज मौजूद नहीं था। देखो ना इसको सारा रखो रब कर लो, यहाँ पे क्या था, ये था आपका, और यहाँ पे कुछ नहीं था, यानी आपको कोई भी नेगेटिव चार्ज नहीं दिख रहा है। तो इधर क्या था आपका, नो चार्ज। अगर आप इधर देखें तो इधर क्या हुआ था, ये इधर आ गया था, ये इधर आ गया था, तो इसका मतलब नेगेटिव यहाँ पे आ गया था, पॉजिटिव यहाँ पे आ गया था, डबल बॉन्ड बन गया था, तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, मतलब नो चार्ज। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के अंदर आपके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के अंदर हमेशा क्या होगा, नेट चार्ज क्या होगा बेटा, हमेशा नेट चार्ज क्या रहेगा सर, सेम आएगा। क्लियर हो गई वाली बात, ठीक। चलो आगे चलते हैं। ये सेकंड पॉइंट क्लियर आपको। चलो थर्ड पॉइंट कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में same number of pi electrons और same number of lone pairs आपके मौजूद होंगे। ठीक है, एक बात याद रखना कि भैया जहां पे भी अगर आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाएंगे तो जो भी पाई इलेक्ट्रॉन्स और लोन पेयर्स थे वो आपके सेम नंबर में मौजूद होंगे, कोई भी कम या ज़्यादा नहीं होगा। अगली चीज़ कि जितने भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे आपके लुईस ऑक्टेट रूल को फॉलो करेंगे। अब ये सर लुईस ऑक्टेट रूल क्या है, अगर किसी बच्चे को ये ट्वेल्थ क्लास का ये ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक नहीं है, ये आपका टेंथ क्लास का टॉपिक है, नाइन्थ और टेंथ में पढ़ाया जाता है।
अगर किसी बच्चे को लुईस ऑक्टेट रूल नहीं आता तो मैंने क्लास टेंथ की एक वीडियो है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से कवर कर सकते हैं अगर किसी को नहीं आता। बट अगर आप लोग एज अगर आप याद रखेंगे कि भैया लुईस ऑक्टेट रूल भी आपका फॉलो करते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, तो तब भी आपका काम चल जाएगा, रिवाइज करने की नीड नहीं है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं फिर। ठीक, अगर मैं पूछूं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाने की, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कैसे बनते हैं, पुराने पीछे वाले के तो बड़े आसान थे, अगर मैं पूछूं इसके बनाओ तो इसको बेसिकली आप क्या बोलते हो, फिनॉल बोलते हो। क्या बोलते हो बेटा, फिनॉल बोलते हो। तो यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आपको बनाने हैं, तो देखो यहाँ पे कैसे आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो। तो कैसे बनाओगे, देखो यहाँ पे आपका लोन पेयर है और ये आपका डबल बॉन्ड, तो इसका मतलब ये दोनों किस में होगा, कॉन्जुगेशन में होगा। तो ये डबल बॉन्ड, अब ये आपका लोन पेयर इधर आया और ये आपका कहाँ आ गया बेटा, ये इसको आप यहाँ पे लगा सकते हैं। ठीक, तो आगे बनाएंगे तो कैसे आ जाएगा आपका, ये ऐसे आ जाएगा ओ एच डबल बॉन्ड, ये आपने बनाया, और ये आपका नेगेटिव चार्ज कहाँ आ गया बेटा, यहाँ पे आ गया, और ये आपका ऐसे था। ठीक, ऑक्सीजन ने अपना लोन पेयर दिया है, एक लोन पेयर दिया है, तो इसके ऊपर क्या आ जाएगा आपका, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। बताओ क्लियर। ठीक, एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाया, देखो ये भी यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ देखो आपका यहाँ पे पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो मतलब ये भी अभी भी न्यूट्रल है। अब क्या होगा कि ये आपका कहाँ आ गया, इधर आ गया। अब ये वाला आपका कहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ पहुँच जाएगा। तो कैसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा, आगे बनाओ ओ, ठीक, यहाँ डबल बॉन्ड था अपने को, ठीक है, और यहाँ पे क्या था आपका एच, और ये क्या आ गया था, पॉजिटिव चार्ज आ गया था। यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड आ गया, तो इसका मतलब यहाँ पे आपका नेगेटिव और ये क्लियर। अब क्या होगा कि ये नेगेटिव वाला आपका इस यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा, अब ये वाला फिर आपका कहाँ पहुँच जाएगा, इधर पहुँच जाएगा। ठीक है, तो ये कैसे बन जाएगा, double bond O H positive, ठीक, ये आपका इधर आ गया और इधर आपका नेगेटिव आ गया। अब ये नेगेटिव वाला अब इधर आएगा तो ये वाला डबल बॉन्ड कहाँ पहुँच जाएगा, ये डबल बॉन्ड आपका वापस ऊपर पहुँच जाएगा, मतलब आपका कुछ ऐसा आपको देखने को मिल जाएगा वापस। समझ में आ गया। तो ये देखो, ये आपके दो बननी क्या रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। अब फिर किसी ने पूछा कि सर आप मुझे एक रीज़न बता दो कि सर अगर जैसे ये नेगेटिव चार्ज अगर इधर बॉन्ड बनाने को आ रहा है तो ये वाला वापस इधर क्यों जा रहा है, इसका रीज़न क्या है। काफ़ी बच्चे इसके रीज़न नहीं पकड़ पाते हैं, आप लोग समझना, देखना, समझाने की कोशिश करता हूँ। ये कार्बन, ये डबल बॉन्ड, ये कार्बन और ये आपका ऐसा, ठीक है, और यहाँ पे ऊपर आपका यहाँ पे कार्बन था और उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज और ऐसे था, ठीक है, ये कुछ है। अब एक्चुअल में हो क्या रहा है कि यहाँ पे आपका हाइड्रोजन भी अटैच है और यहाँ पर भी आपका हाइड्रोजन अटैच है और यहाँ पर भी आपका हाइड्रोजन अटैच है। अब रीज़न समझना, रीज़न समझ जाओगे तो अच्छा है, नहीं समझोगे तो कोई दिक्कत नहीं। अब ये नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज यहाँ पे आपका बॉन्ड बनाना चाह रहा है।
अगर नेगेटिव चार्ज बॉन्ड बनाएगा तो इस वाले कार्बन के कितने बॉन्ड बन जाएंगे? मान लो कि यहाँ पे एक बॉन्ड बना लिया, तो दो बॉन्ड यहाँ, दो बॉन्ड यहाँ और एक बॉन्ड यहाँ, तो का, इस वाले कार्बन के पांच बॉन्ड नहीं बन जाएंगे। और अप, अपने को पता है कि कार्बन कभी भी पांच बॉन्ड नहीं बनाता, कार्बन की वैलेंसी चार होती है, वो चार बॉन्ड बना सकता है। इसी वजह से कार्बन पांच बॉन्ड नहीं बना सकता, वो सिर्फ चार बॉन्ड बना सकता है। इसी वजह से ये कार्बन क्या करता है, ये कार्बन आपका क्या करता है, ये वाला जो मैं आपको बता रहा हूँ, एक सेकेंड, ये वाला कि सर ये जो वाला कार्बन है ना अपना, ये वाला कार्बन क्या करता है, जब ये आपका ऊपर से नेगेटिव चार्ज आया, ये ऊपर से नेगेटिव चार्ज आया, इसने डबल बॉन्ड बनाया, तो ये अपने नेगेटिव वाले ये वाले डबल बॉन्ड के चार्ज को यहाँ पर भेज देता है। तो रीज़न क्या था? रीज़न यही था कि सर ये नेगेटिव चार्ज के ऊपर आने का मतलब है, और नेगेटिव चार्ज का आना और इस आपके पाई electron का इस डबल बॉन्ड का आगे जाने का रीज़न ये है क्योंकि ये वाला कार्बन आपके पांच बॉन्ड नहीं बना सकता, इसी वजह से ये अपने बॉन्ड को आगे शिफ्ट करता है। पेपर के अंदर आपसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज़रूर पूछेंगे, आप आगे जाएंगे तो आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाने पड़ेंगे। तो ये फिनॉल के आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर समझ में आया है फिनॉल का, और ये रीज़न समझ में आया, आ गया पक्का। अब मैं आपको यहाँ पे एक होमवर्क दे रहा हूँ, आप ये आप खुद ट्राई करना, वीडियो पॉज करना और इसके साथ में ही आप ये बनाने का ट्राई करना। एक बार बन जाएगा ना, एक बार थोड़ा सा कोशिश करना, एक बार बन जाएगा तो दिक्कत नहीं होगी। ये लो, ये सेम है आपका, सेम है, ये नेगेटिव चार्ज को यहाँ डालेंगे आप, ऐसे करेंगे, यहाँ पे ऐसे आ जाएगा आपका, और ऐसे ऐसे आपका फॉरवर्ड होता रहेगा। इसको बनाने की कोशिश करना, एक बार बनाना क्लियर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक क्वेश्चन और करा देता हूँ जैसे आपको मैं, ये वाला, ये क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बेंजोइक एसिड बोलते हैं, ठीक है। बेंजोइक एसिड नहीं, बेंजल्डिहाइड बोलते हैं इसको ना, बेंजल्डिहाइड, ओ एच लगा है ना, अगर सी एच ओ, अगर ओ सी ओ एच लगा होता तो बेंजोइक एसिड बोलते हैं, बेंजल्डिहाइड है। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कैसे बनाएंगे, तो देखो यहाँ पे क्या है आपका, ये लोन पेयर है, ठीक है जी, यहाँ पे आपका लोन पेयर है, और ये आपका डबल बॉन्ड, और यहाँ पे आपका फिर सिंगल बॉन्ड, और फिर आपका ये डबल बॉन्ड। तो यहाँ पे आपका कैसे बनेगा, यहाँ बहुत ध्यान से समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे ये डबल बॉन्ड क्या होगा बेटा, ये डबल बॉन्ड आपके electron ऑक्सीजन ले लेगा। अगर ये ऑक्सीजन ले लेगा तो कैसे बन जाएगा आपका, एक सेकेंड, हाँ जी, ये आपका डबल बॉन्ड कौन ले लेगा आपका, ये ऑक्सीजन ले लेगा। तो ऑक्सीजन लेने का मतलब क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन के पास अपने पास दो तो लोन पेयर ऑलरेडी थे और एक उसने और ले लिया, तो नेगेटिव चार्ज पे आ गया ये सिंगल बॉन्ड कार्बन एच, ठीक। अब एक्चुअल में होने क्या वाला है आपका, देखना स्टेप समझना बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, समझ जाओगे आप। अब यहाँ पे कार्बन ने इसने यहाँ पे इस ऑक्सीजन ने आपके electron को ले लिया, तो ऑक्सीजन के electron लेने की वजह से ये कार्बन electron डेफिशिएंट होता है, तो ये क्या करता है, बेंजीन से electron विड्रॉ कर लेता है। यहाँ पे क्या बना, इसने डबल बॉन्ड बना लिया। अगर इस बार electron विड्रॉ कर लिया इसने, तो यहाँ पर आपका electron लिया ना इसने, तो इस वजह से इसके ऊपर यहाँ पे क्या जनरेट हो जाता है, पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ पे क्या जनरेट हो जाएगा बेटा, पॉजिटिव चार्ज। ये पहला वाला स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये पहला स्टेप आपको समझ में आ गया तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। क्लियर। अब ये पॉजिटिव चार्ज कैसे आया, अगर नहीं आया तो वीडियो को दोबारा करो और दोबारा देखना एक बार। अब इस पॉजिटिव चार्ज का क्या होगा, ये पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, इस वाले electron को यहाँ बुला लेगा अपने पास बॉन्ड बनाने के लिए। अब यहाँ से आपका electron अगर बॉन्ड बनाने के लिए यहाँ गया तो पॉजिटिव, यहाँ से आपका बॉन्ड गायब हुआ, तो अब पॉजिटिव चार्ज कहाँ कंटेंट आ जाएगा आपका, यहाँ पे आने लग जाएगा। तो आगे जब आप बनाओगे तो देखो कैसे आ जाएगा, ये ऑक्सीजन, ये लोन पेयर, ये नेगेटिव चार्ज, ये कार्बन, हाइड्रोजन, डबल बॉन्ड, ठीक है। अब यहाँ पे आपका ये बॉन्ड आ गया तो आपका पॉजिटिव चार्ज कहाँ गया, यहाँ पे आ गया। अब अगले केस के अंदर क्या होगा, अब आपका अगले केस के अंदर ये वाला बॉन्ड आपका इधर आ जाएगा और ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे कंटेन हो जाएगा। बना लो, क्या दिक्कत है। ये आपने बनाया एक दो और नेगेटिव चार्ज आ गया, ये H आ गया, डबल बॉन्ड ये आ गया आपका, ठीक। यहाँ पे बॉन्ड आ गया और यहाँ पे बॉन्ड आ गया, पॉजिटिव चार्ज कहाँ आ गया आपका, यहाँ पे आ गया। अब इस पॉजिटिव चार्ज को ज़रा ध्यान से समझना, यहाँ पे आपके दो स्टेप होने वाले हैं। अब ये वाला बॉन्ड तो आपका इधर आ जाएगा, ठीक, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है इसको फिल करने के लिए, और यहाँ पे जो ये नेगेटिव चार्ज था ये वापस यहाँ आ जाएगा। तो कैसे बनेगा आपका, नीचे आपने ये बनाई, ठीक, नीचे बनाने की वजह से आपने ये करा, ये करा, और इस बार आपका यहाँ बन गया, और ये आपका जो कार्बन था ये था आपका कुछ ना, ठीक है, ऑक्सीजन, हाँ, तो इस बार ऑक्सीजन अपना नेगेटिव चार्ज यहाँ दे दिया, तो इसका मतलब डबल बॉन्ड आ गया। यहाँ पे जो बीच में डबल बॉन्ड था, यहाँ पे जो ये बीच का डबल बॉन्ड था ये आपका इस साइड में आ गया। क्लियर। तो ये आपका एक और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन गया। तो यहाँ पे बेंजीन रिंग में कौन सा आपका चार्ज घुमा, पॉजिटिव चार्ज घुमा। कौन सा चार्ज घुमा बेटा आपका, पॉजिटिव चार्ज घुमा। क्लियर हो गई वाली बात, ठीक। तो पॉजिटिव चार्ज घुमा यहाँ पे बेंजीन रिंग के ऊपर, तो आप यहाँ पे इस वाले का भी बना सकते हैं। और पीछे वाले केस में देखना यहाँ पे कौन सा घुमा है आपका, नेगेटिव चार्ज आपका घुमा है, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज घूमने में क्या डिफरेंस होता है ये मैं आपको आगे जाके बहुत डिटेल में कराऊंगा, बट अभी आप इतना समझना, जब टाइप्स ऑफ RESONACE पढ़ेंगे तब उसके अंदर बताऊंगा आपको ना, बट अभी के लिए आप बस ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर याद रखना। यहाँ पे मैं आपको एक होमवर्क भी दे रहा हूँ जिससे आप यहाँ पे कर सकें। एक यहाँ पे रखना सी एच टू पॉजिटिव, ये लो, ये वाला बनाना, इसके अंदर आपके रिंग के ऊपर पॉजिटिव चार्ज घूमेगा। ये क्वेश्चन ज़रूर करना, क्योंकि जितना ज़्यादा आप ये क्वेश्चन करोगे आपको क्लैरिटी हो जाएंगी। पहले आप खुद बनाना, ये देखो मैंने बनाया ना, अब आप इसको नोट मत करना, पहले आप इसको खुद बनाने की कोशिश करना, उसके बाद फिर आप ये होमवर्क वाला क्वेश्चन करना, नहीं हो तो दोबारा आप इसको देखना।
क्लियर हो गई वाली बात, बताओ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। देखो आपने फिनॉल में देखा, आपने फिनॉल में देखा, ये आपने फिनॉल बनाया अभी मेरे सामने, ठीक है, ऐसा कुछ बनाया था ना आपने, और आपने एक ये बेंजल्डिहाइड बनाया। इनके नाम आपको मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ नॉमेनक्लेचर में कौन कौन से नाम याद रखने थे, ठीक है। तो आप इन दोनों में ज़रा ध्यान से देखना कि आपका पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज कौन कौन सी पोजीशन पे आया है। नेगेटिव चार्ज आपका एक इस पोजीशन पे आया, एक इस पोजीशन पे आया और एक आपका इस पोजीशन पे आया, तीन पोजीशन के ऊपर आया। और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज किस पोजीशन पे आया, एक इस पे आया, इस पे ही था, फिर आपका इस वाली पोजीशन पे आया, फिर इस पोजीशन पे आया। अगर आप लोगों को याद आ रहा हो तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, याद आ रहा है आपको, नहीं आ रहा तो ज़रा देखना। ये चीज़ मैंने आपको बताई थी स्टार्टिंग में कि अगर कोई चीज़ ऐसी हो तो इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, बताओ क्या बोलते हैं, ऑर्थो बोलते हैं। अगर आपकी कोई चीज़ ऐसी हो आपके बेंजीन के ऊपर यहाँ पे और यहाँ पे हो तो इसको हम क्या बोलते हैं, मेटा बोलते हैं। और अगर आपके ऊपर वाले कार्बन के ऊपर आ जाए और नीचे पे आ जाए तो इसको हम क्या बोलते हैं, पैरा बोलते हैं। तो आपने बेंजीन रिंग के अंदर ऑब्जर्व करा हो तो इलेक्ट्रॉन्स या फिर यहाँ पॉजिटिव चार्ज आपका यहाँ पे आया था, यहाँ पे आपका नेगेटिव चार्ज था, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज था और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज था। और पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे कहाँ आया सर, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। तो अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फिनॉल के अंदर और बेंजल्डिहाइड के अंदर आपके नेगेटिव और पॉजिटिव चार्जेस कहाँ पे आए हैं, तो सर बेंजीन के अंदर, हमारे बेंजीन के अंदर नेगेटिव और पॉजिटिव चार्जेस कहाँ पे आए हैं, हमेशा सिर्फ ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन। तो ऑर्थो और पैरा पोजीशन के ऊपर ही आपके बेंजीन के चार्जेस आए हैं। क्लियर हो गई वाली बात, बताओ कोई डाउट? तो ये वाली चीज़ आप क्लियर रखना, इसके अंदर कोई डाउट हो तो बताओ। तो ये वाली बात आप ध्यान रखना है कि बेंजीन के ऊपर आपके नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज कहाँ आए हैं, सिर्फ ऑर्थो पे और पैरा के ऊपर आए हैं। क्लियर हो गया? टेक इसको नोट कर लेना, मैं यहाँ से रब कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आपको मैं कुछ और चीज़ यहाँ पे करा देता हूँ, देखना। जैसे आपने यहाँ पे बना लिया H two C O three, कुछ और एग्जाम्पल करा देता हूँ, H two C O three, ठीक है। इस ठीक है, अगर आप यहाँ पे इसका निकालेंगे तो क्या आता है, C O three two minus आता है। तो यहाँ पर भी बेटा आपका Resonance होता है। कैसे होता है, जैसे आपने कार्बन बनाया, कार्बन के ऊपर यहाँ पे आपने एक ऑक्सीजन बनाया, एक आपने यहाँ पे ऑक्सीजन बनाया, एक आपने यहाँ पे ऑक्सीजन बनाया, ठीक है। तो ऑक्सीजन के ऊपर यहाँ पे दो नेगेटिव चार्ज ऐसे मौजूद होते हैं। तो यहाँ पर भी बेटा आपका Resonance होता है, जिस वजह से ये कंपाउंड बहुत ज़्यादा अनायन आपका स्टेबल हो जाता है। कैसे सर, ये नेगेटिव चार्ज का यहाँ आना, इसका यहाँ जाना, तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। पहले वाइट वाला होगा, उसके बाद क्या होगा सर, इसका वापस यहाँ, इसका वापस यहाँ आना, ठीक है। अगर इसका वापस यहाँ आना नहीं होगा तो इसका यहाँ आना हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके बेटा आपका यहाँ पे होता रहता है। ये आप बना सकते हैं, इसके अंदर कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। बना लोगे? अरे देख लो यार, कोई दिक्कत नहीं, लो बना लो, C O three two minus, चलो बना लो, लो carbon double bond O, O minus O minus, ठीक। अब बनाओ यहाँ पे कैसे होगा। पहले स्टेप में क्या हो गया सर, ये चीज़ इधर आ गई और ये चीज़ इधर चली गई, ठीक है। बना लो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, क्या दिक्कत है। O negative double bond O O negative, ठीक। अब क्या होगा बेटा,